हाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे फिर से स्वागत है। और दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, तो इस वीडियो को कृपया करके पूरा देखिएगा। अगर इस वीडियो को कहीं स्किप करके देखेंगे तो काफ़ी इन्फॉर्मेशन जो है, इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप मिस कर जाएंगे। जैसा कि दोस्तों आपने शीर्षक में देख लिया कि अगर आर्थिक मंदी आती है, बेसिकली मंदी आती है, recession का दौर आता है, तो वो realestate पर क्या प्रभाव डालेगा। तो ये वीडियो आज का इसी पे, इसी टॉपिक पे आधारित है। तो दोस्तों, आप लोगों को शायद न्यूज़ मिलती रहती होगी, आपने कई न्यूज़ चैनल में सुना होगा, कई यूट्यूब चैनल्स में सुना होगा और कई अर्थशास्त्रियों से सुना होगा कि आ, हमारे अभी के दौर में कुछ ही समय में मंदी आ सकती है आ, और ये मंदी काफ़ी ख़तरनाक होगी, क्योंकि अभी देखिए काफ़ी उथल पुथल मचा हुआ है मार्केट में, sharemarket डाउन है और आपका cripto वगैरह जो भी investment tools थे अदर देन realestate, इनमें बुरी हालात हो चुके हैं। और अर्थशास्त्री जो हैं या जो भी एक्सपर्ट हैं वो मानते हैं कि ये हालात और बुरे होंगे, लोगों को शायद अपनी नौकरियों से भी हाथ धोना पड़े। तो इस तरह से आप देखेंगे कि काफ़ी लोग वार्न करते हुए नज़र आ रहे हैं कि इस तरह की परिस्थितियाँ आ सकती हैं, तो कृपया करके अपने पैसे को होल्ड कर लीजिए। वो लोग कह रहे हैं कि अपने पैसे को होल्ड कर लीजिए और व्यर्थ में पैसे को खर्च ना कीजिए, अपने पास कैश रखना अनिवार्य है इस समय। मतलब एक बैलेंस होना चाहिए कि आपकी जॉब चली जाए तो आप के पास जो भी अगर नई जॉब जब तक नहीं मिलती तो वो समय चलाने के लिए आपके पास कैश होना चाहिए। देखिए, जो मैं मानता हूँ कि कुछ हद तक सही भी है, क्योंकि परिस्थितियाँ देखिए अब आप लोग जानते होंगे, सब लोग दिन पर दिन अपना न्यूज़ चैनल से या फिर और कई माध्यमों से इस तरह की जानकारी प्राप्त करते रहते हैं कि world वाइड मंदी का दौर छाता जा रहा है, महंगाई दर बढ़ती जा रही है और जिसको कंट्रोल करने के लिए अपने अलग-अलग देशों की गवर्नमेंट अपने तरह से प्रयास कर रही हैं, बट अभी भी महंगाई दर कंट्रोल में नहीं आ रही है। तो देखिए, इसके पीछे कुछ कारण हैं, उसी कारण को पहले कि इस तरह की परिस्थितियाँ क्यों पैदा हुई। कुछ लोग कहेंगे कि शायद कोविड था उसकी वजह से ऐसा हुआ है। नहीं, देखिए कोविड की वजह से ऐसा नहीं हुआ है। कोविड जब था तो शायद आप जो sharemarket में डील करते हैं और जो स्टॉक्स वगैरह में डील करते हैं या cripto में पैसा लगाते हैं, तो उन्होंने कोविड के दौरान भी अच्छे पैसे कमाए, मार्केट में अच्छा पैसा फ्लोट हुआ। और जिसके पीछे जो कारण था, जो मेन कारण था वो था कि अमेरिका के जो इन्वेस्टर थे उन्होंने उस टाइम मार्केट में फ्लोट करा पैसा और मार्केट में एक कृत्रिम तेज़ी देखी गई, जिसके अंतर्गत काफ़ी लोगों ने पैसा लगाया और पैसा बनाया भी उस दौरान में। कोविड काल में भी लोगों ने अच्छा खासा पैसा बनाया। इवन दो realestate ने भी एक अच्छा बुलरन पकड़ा और अच्छी मतलब realestate में भी आप देखेंगे कि बहुत अच्छी खासी सेल हुई इस दो साल के कोविड काल में, और ऐसा नहीं हुआ कि realestate डाउन हुआ। तो इस तरह से आप देखेंगे कि सडनली अब तो चीज़ें खुल रही हैं, लॉकडाउन हट रहा है, तो फिर इस तरह की परिस्थितियाँ क्यों, अब तो काम धंधे खुल रहे हैं। तो देखिए इसके पीछे सिंपल सा अर्थशास्त्र का एक वो है, लॉजिक है। देखिए जब कोविड था तो वहाँ पे डिमांड बहुत चीज़ों की जो थी बहुत कम थी, मतलब एक लिमिटेड चीज़ों में लोग गुजारा कर रहे थे और कई चीज़ों की सप्लाई भी उस टाइम में लिमिटेड हो गई थी, बट उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ रहा था। बट जैसे जैसे रिस्ट्रिक्शंस हटी तो डिमांड बढ़ी, ऑल्दो सप्लाई भी बढ़ी चीज़ों की, बट डिमांड इतनी जल्दी से तेज़ी से बढ़ी। आपने स्टार्टिंग में देखा होगा कि कंस्ट्रक्शन मटेरियल भी काफ़ी महंगा हो गया था, जिसकी वजह से realestate पे भी काफ़ी प्रेशर आ रहा था कि अपने रेट्स उनको रिवाइज़ करने पड़े। काफ़ी बिल्डरों ने रेट रिवाइज़ करे, आपने देखा ही होगा इसके अंदर। तो क्योंकि उस टाइम में डिमांड एकदम सडनली से कंस्ट्रक्शन के कार्य रुके हुए थे पहले लॉकडाउन के दौरान, और वो एकदम से स्टार्ट हुए तो डिमांड उठी, और डिमांड उठी तो उतनी सप्लाई नहीं थी मार्केट में, और जिसको देखिए कंट्रोल करने के लिए थोड़ा सा समय लगा। तो अब आप देखेंगे कि थोड़ा चीज़ें थोड़े सी मैनेज हुई हैं, हालांकि फिर भी वो वो वाले स्तर पे नहीं आई हैं जो लॉकडाउन से पहले चीज़ें थी या कोविड काल से पहले चीज़ें थी। तो ऐसा ही है ये समय, अभी डिमांड जो है वो काफ़ी बढ़ चुकी है, हर एक प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ गई है, तो इसीलिए आप देखेंगे कि मार्केट में जो सप्लाई है वो ज़्यादा होते हुए भी वो जो डिमांड है उसको मीट नहीं कर पा रही है। हर जगह इलेक्ट्रॉनिक ले लीजिए, कंज्यूमर क्या कहते हैं आपका, जैसे आपके और जो प्रोडक्ट्स हो गए, इलेक्ट्रॉनिक हो गया या फिर आपका अदर जो भी प्रोडक्ट्स हैं, जो भी यूजेबल, हर चीज़ की डिमांड बढ़ी हुई है और इस टाइम में सप्लाई कम है। इवन दो आप मार्केट में जाके रिसर्च कर सकते हैं, जैसे चाइना से भी कुछ जो आइटम आते थे वो भी अभी बैन है, तो आ, मतलब चाइना ने वर्ल्ड वाइड में अपनी सप्लाई घटा दी है, तो इसकी वजह से काफ़ी चीज़ें जो हैं वो अभी उथल पुथल मची हुई हैं और काफ़ी मार्केट में अप डाउन आपको देखने को मिल रहा है। और अब जो फॉरेन इन्वेस्टर था वो भी धीरे धीरे पैसा खींचता जा रहा है मार्केट से, जिससे sharemarket भी डाउन होती जा रही है। और ये जो पैसा है ये और भी खींचेंगे, क्योंकि देखिए पैसा ये बेसिकली गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ ही हैं कि गवर्नमेंट चाहती है कि लोगों के हाथ से जो पैसा खींचा जाए। तो अभी आप देखेंगे कि एफडी के रेट्स में भी कुछ हद तक बढ़ोतरी कर दी गई है, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि इस मांग को कंट्रोल करे। अब मांग को कैसे कंट्रोल करेंगे? अगर लोगों के पास जो पैसा होगा हाथ में, जो इन हैंड जो पैसा है उसको कंट्रोल किया जाएगा, तभी मांग कंट्रोल होगी। तो इसलिए गवर्नमेंट अपनी अलग अलग तरीके से प्रयास कर रही है और इन चीज़ों को कंट्रोल करना चाहती है, वो मतलब डिमांड को कंट्रोल करना चाहती है। तो इसीलिए आप देखेंगे कि अब जो ऋण दरें हैं, बेसिकली जो आप होम Loan होम Loan है उसकी दरें भी बढ़ रही हैं और इधर से एफडी के जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो भी बढ़ रहे हैं। मतलब गवर्नमेंट चाहती है कि आपके पास जो पैसा है वो आप हाउसिंग में ना लगा के या मतलब इस तरह की स्कीमें ना लगा के बैंकों में डालें। ये तो गवर्नमेंट की मंशा है, क्योंकि वो डिमांड को थोड़ा सा घटाना चाहते हैं। बट अब आपको यहाँ पे सोचना है, देखिए अगर आपको लगता है कि आपकी जॉब इनसिक्योर है, मतलब आपको लगता है कि आपकी कंपनी में इफेक्ट आ सकता है इस तरह से, ऑल्दो अर्थशास्त्री ये भी बोल रहे हैं कि इंडिया की इकोनॉमी में कोई ज़्यादा इम्पैक्ट आने वाला नहीं है, बट अगर आपको फिर भी कहीं पे भी आपके मन में डाउट है कि मेरी जॉब जा सकती है या मेरी कंपनी में कुछ इस तरह से क्राइसिस आ सकते हैं, तो आपको मेरी हमारी तरफ से एक realestate एक्सपर्ट की तरफ से या आप कह लीजिए जितनी भी मुझे इकोनॉमिक की नॉलेज है तो उसके हिसाब से मैं कहूँगा कि आप अभी रुक जाएं, कहीं इन्वेस्ट ना करें, कहीं भी इन्वेस्ट ना करें और पैसे को होल्ड कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि आपकी जॉब चली जाए तो वो जो पीरियड है वो आपको निकालना बड़ा मुश्किल पड़ जाए अगर ये recession का दौर इस तरह से ही चलता रहा और वाकई में फुल recession आ गया। और आ, बाकी अगर देखिए, अगर यहाँ पे उल्ट अगर उल्ट है, अगर आपके पास पैसा है और आपने सेविंग भी अच्छी खासी कर रखी है और आपको लगता है कि मैं आ, पैसा इन्वेस्ट करने के बाद भी आपकी सेविंग पे कोई खासा असर नहीं पड़ेगा, तो आप इस टाइम में इन्वेस्ट कर दीजिए, खासकर realestate में इन्वेस्ट कर दीजिए। क्योंकि देखिए यहाँ पे जो चीज़ें हैं, खासकर अगर अब मैं स्टॉक्स वगैरह की बात करूँ या और चीज़ों की बात करूँ, तो अभी फ़िलहाल डाउन जा रही हैं, जो stockmarket है वो डाउन जा रही है और अभी वो एकदम जब तक फुल डाउन नहीं जाती तब तक उसमें इन्वेस्ट करने का मतलब नहीं बनता है। और अगर आपको लगता है कि आपको investment, जैसे कि आपने लॉन्ग टर्म investment करनी है, मतलब आपको एकदम इमीडिएटली रिटर्न से कोई मतलब नहीं है और आपको सेव करना है अपने पैसे को, तो आप realestate में डाल सकते हैं।
अगर आपके पास एक्स्ट्रा कुछ सेविंग है तो आप रियल एस्टेट में डाल दीजिए, क्योंकि आपका पैसा देखिए वहाँ पे ये होगा कि एकदम अपनी होगा बट स्टेगनेंट हो जाएगी वो डिमांड। जो रियल एस्टेट में भी अभी एक हाइक आप देख रहे हैं, डिमांड काफ़ी ऊपर देख रहे हैं, वो डिमांड स्टेगनेंट हो जाएगी, प्राइजेस स्टेगनेंट हो सकते हैं, बट आपका पैसा कम नहीं होगा। क्योंकि देखिए जिस तरह से इन्फ्लेशन रेट चल रहा है, अगर आप पैसा एफ डी में भी डालते हैं तो आपका पैसा कम होगा। और उसी तरह से अगर आप sharemarket वगैरह में तो पैसा इस टाइम में लगाने का कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि sharemarket की हालात ख़राब हैं। तो इसीलिए investment करनी है तो कहाँ करें, अगर आपके पास पैसा है तो वो बचता है सिर्फ रियल एस्टेट। तो रियल एस्टेट में इस टाइम अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो कम से कम आपका पैसे की वैल्यू उतनी रहेगी। और दो चार साल बाद जैसे ही अभी वैसे तो परिस्थितियाँ देखिए ये लंबे समय के लिए नहीं चलती हैं, जो भी ये जो दौर होता है recession का वो बहुत ज़्यादा लंबे समय के लिए नहीं चलता है। वो हो सकता है दो से चार पाँच पाँच छः छः महीने में ही चेंज हो जाए। और जब ये जो परिस्थितियाँ चेंज होती हैं तो आप देखेंगे फिर से जो Loan के रेट्स हैं वो डाउन हो जाते हैं और गवर्नमेंट फिर जो एफडी के रेट्स होते हैं उनको भी डाउन कर देती है कि जिससे पैसा मतलब उनकी तरफ से मतलब निकले, बैंकों से निकले और पैसा मार्केट में फ्लोट हो। तो जब ये इस तरह से होने लग जाता है तो आप समझ लीजिए वो recession का दौर चला गया है और फिर से ही पुरानी वाली परिस्थितियाँ आ गई हैं। और देखिए recession बहुत ज़्यादा लंबे समय नहीं चलता है, बट फिर भी आपको मेक श्योर होना चाहिए कि आपकी जॉब उस recession के दौर में मतलब आप सरवाइव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, आपकी कंपनी सरवाइव कर पाएगी नहीं, वो आपको देखिए कुछ हद तक नॉलेज होती है जहाँ पे आप काम कर रहे होते हैं तो वहाँ से आपको आइडिया लग ही जाता है, तो वो आपका डिसीजन है। और बाकी जैसे अगर आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, खासकर अगर आप स्टॉक्स वगैरह में इन्वेस्ट करते हैं इसमें, तो आप एकदम थोड़ा सा और वेट कीजिए, अभी मार्केट और डाउन जाएगा। जब एकदम मार्केट एकदम एज पे आ जाएगा, लास्ट के एज पे आ जाएगा, जो भी एकदम बिल्कुल डाउनफॉल हो जाएगा जब मार्केट में, तब वहाँ पे इन्वेस्ट कीजिए। फिर वो आपको इन फ्यूचर जैसे ही मार्केट स्टेबल हो जाता है तो वहाँ पे आपको गेन देखने को मिल सकता है। और रियल एस्टेट रियल एस्टेट में मैंने आपको बताया कि अगर आप स्टेबिलिटी चाहते हैं, आप अपने पैसे को लॉन्ग टर्म के लिए थोड़ा सा इन्वेस्ट करना चाहते हैं और आप स्टेबल स्टेबिलिटी चाहते हैं अपने पैसे की, तो आप रियल एस्टेट में चले जाइए। क्योंकि यहाँ पे इसको, इस चीज़ को इससे जोड़ के मत देखिए कि गवर्नमेंट ने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए और एफडी के रेट्स घटा घटा दिए। देखिए मैंने उसके बारे में आपको पहले ही समझा दिया ये क्यों हो रहा है। गवर्नमेंट डिमांड को कंट्रोल करना चाहती है, जहाँ पे हर जगह पे हर हर एक सेक्टर में डिमांड जो बढ़ी हुई है उसको कंट्रोल करने के लिए इस तरह ये स्टेप ले रही है। बट अगर आ, जैसे मैंने पहले ही कहा कि अगर आपके पास investment के लिए पैसा है तो आप उसे बजाय बैंकों में डालने से अच्छा उसे आप realestate में डाल सकते हैं। और stockmarket के लिए अभी सही समय नहीं है। अभी stockmarket में अगर आपका पैसा है तो उसे निकाल लीजिए, क्योंकि stockmarket अभी और डाउन जाने वाला है। और उसे जब निकाल के फिर जब एकदम डाउन लेवल पे आ जाती है stockmarket, तो फिर उस टाइम में इन्वेस्ट कीजिए। और धीरे धीरे जब stockmarket उठने लगे, जब धीरे धीरे आपको लगे कि मार्केट उठ रहा है, तब उसमें पैसा दोबारा से डालिए। तो ये सारी जानकारी थी। काफ़ी लोगों को देखिए संशय था मार्केट में, काफ़ी सारी भ्रांतियाँ फैलाई जा रही हैं। काफ़ी देखिए एक्सपर्ट जो मैं अगर आपको मैं आजकल के एक्सपर्ट कहूँ, आपको वो ये तो बोल देंगे कि भी स्टॉक्स में पैसा ना डालें, इसमें ना डालें, आप कहीं पैसा ना लगाएं, बट वो कहीं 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 हद तक मतलब जो होती है भ्रांति भी फैलाते हैं। क्योंकि देखिए आजकल जो भी एक्सपर्ट है, जितने भी एक्सपर्ट हैं, अगर आप अगर उनका अगर आप खासकर यूट्यूब पे फॉलो करते हैं उनको, तो आप उनको ये एक ट्रेंड देखिए, वो हमेशा से आपको stockmarket में ही पैसा लगवाना चाहते हैं। वो कभी भी realestate में आपको नहीं आ, कहेंगे कि आप realestate में पैसा लगाइए, क्योंकि देखिए realestate sustain sustainable market है। यहाँ पे चीज़ें बढ़े बढ़ती नहीं है तो गिरती भी नहीं है बहुत जल्दी, और यहाँ पे आपका जो पैसा है वो धीरे धीरे ग्रो करता है। एक इमीडिएटली ग्रोथ नहीं करता, बट धीरे धीरे ग्रो करता है। बट वो एफडी से ऑब्वियसली एफडी से सो बेटर ही रहता है, क्योंकि एफडी के जो आजकल के रेट है अब वो इतने डाउन है कि उससे मतलब बेटर है कि आप realestate में ही इन्वेस्ट करें। तो वो पर आप देखेंगे कि वो हमेशा से आपको इस तरह से अप्रोच करेंगे कि आप स्टॉक्स में ये इन्वेस्ट कीजिए, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि देखिए जितने भी एक्सपर्ट्स हैं वो आजकल की जनरेशन से ही एक्सपर्ट्स बने हुए हैं, और वो वो खुद भी इसी में पैसा इन्वेस्ट करते हैं, खासकर स्टॉक्स में करते हैं। और उनकी कई आईपीओ इस तरह से बने हुए हैं, कई उन्होंने अपने खुद की ऐप्स बनाई हुई हैं जिसके थ्रू पैसा इन्वेस्ट वो कराते हैं, जिसकी एड्स भी आप देखते होंगे। आजकल आप देखते होंगे बहुत सारे आईपीओ खुल गए हैं, बहुत सारे investment कराने के लिए लोग आ, आपको मार्केट में दिखेंगे जो बोलेंगे कि आप मुझे इतना पैसा दे दीजिए, मैं आपको स्टॉक में इन्वेस्ट कराऊंगा और मैं आपको इतना रिटर्न दूंगा, इतनी कमीशन लूँगा। तो इस तरह की ऐप्स भी बहुत सारी डेवलप हो गई हैं, और ये मैक्सिमम ऐप्स जो हैं वो इन इन्वेस्टर से ही रिलेटेड हैं। तो अभी आप देखेंगे जब वो आपको इस टाइम में बोलेंगे कि आप पैसा मार्केट में मत लगाइए, पार मार्क पैसे को स्टोर कर लीजिए, ठीक है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि जिसकी जॉब में crises आ सकते हैं, जिसको लगता है कि हाँ इस recession के दौर में मेरी जॉब जा सकती है, तो उसके लिए तो वो सलाह ठीक है। बट जिसको जिसके पास श्योरिटी है भाई जॉब चली भी गई, जिसके पास अच्छा खासा पैसा है, वो क्यों रोके उस टाइम में पैसे को? अगर स्टॉक्स डाउन है तो वो कहीं और लगा दे। देखिए उनका बस वही मकसद है। यहाँ पे आप इस चीज़ को समझिए, इन लोगों का यही मकसद है जो ये एक्सपर्ट्स हैं, क्योंकि ये चाहते हैं कि आपका पैसा स्टॉक्स में लगे।
वो नहीं चाहते कि आप realestate की तरफ जाएं, क्योंकि इनके खुद के I P Os खुले हैं, खुद की ऐप्स हैं। यहाँ पे अगर इनका इन्वेस्टर realestate में चला गया तो वो तो चार से पाँच साल के लिए बंद गया वहाँ पे उसका पैसा। क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया कि realestate में investment जो होती है वो शॉर्ट टर्म तो है ही नहीं, उसे तो लॉन्ग टर्म में लेके ही चलना पड़ेगा। तो वो जो इन्वेस्टर का पैसा फंस गया, मार्केट तो recession का दौर होगा, दो चार महीने, पाँच महीने, छः महीने, उसके बाद मार्केट फिर उठने लगेगी। और वो जब उठने लगेगी तो इन्वेस्टर तो इनको चाहिए, क्योंकि देखिए इन्होंने जो ऐप्स बनाई हैं जिसके थ्रू ये कमीशन का कमाते हैं, जिसके थ्रू ये सजेशन देते हैं, आपका पैसा इन्वेस्ट कराते हैं, तो उसके लिए इन्वेस्टर चाहिए इनको। और अगर इन्वेस्टर ब्लॉक हो गया realestate में, उसने realestate में पैसा लगा दिया, तो वो तो चार पाँच साल के लिए ब्लॉक हो गया, तो वो इनके पास पैसा नहीं आएगा। तो इसीलिए ये हर एक को मतलब भ्रमित करते हैं कि आप कोई भी इस टाइम में पैसा ना लगाएं, अर्थव्यवस्था में ये परिस्थितियां आ रही हैं, ये ऐसा हो जाएगा, मार्केट क्रैश हो जाएगी, फलाना ढिमकाना। इस तरह से भय का माहौल पूरा बनाया जा रहा है और इस भय को आ, मतलब इस तरह से दिखाया जा रहा है कि हाँ ये इस तरह से मार्केट क्रैश हो जाएगी। तो देखिए मैं आपको क्लियर कट कह दूं कि जो realestate जो है वो पुराने, हम अगर आप realestate में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि भाई realestate जो है वो पुरानी पद्धति है एक तरह से investment की। तो ये मैं कह रहा था कि realestate जो है पुरानी पद्धति है और यहाँ पे फेलियर्स, मतलब अगर आपको देखिए बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता इमीडिएटली, बट यहाँ पे फेलियर होने के भी चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। जबकि स्टॉक्स में अप डाउन, आप एक शेयर आज सौ रुपये का खरीदते हैं तो हो सकता है कि मार्केट डाउन हो जाए, क्रैश हो जाए, तो वो शेयर आपका बीस रुपये का भी नहीं बिके। बट कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपने सौ रुपया realestate में लगाया और वो आपके बीस रुपये की कीमत पे आ गया। वो सौ का सौ रह सकता है, सौ का ज़्यादा से ज़्यादा पचानवे हो सकता है, बट इससे ऊपर नीचे नहीं होता। बल्कि ऊपर होने के चांसेस होते हैं, मतलब जैसे अगर आप थोड़ा सा समय के लिए रुकते हैं तो वो ऊपर होता है, नीचे होने के चांसेस नहीं है। बट ये जो अर्थशास्त्री आजकल के सो कॉल्ड अर्थशास्त्री हैं, एक्सपर्ट हैं, ये चाहते हैं कि आपका पैसा स्टॉक्स में लगाएं और इसके लिए क्योंकि इनकी कमाई वहाँ से है, इन लोगों ने सारा पैसा वहाँ लगा रखा है, इन्होंने खुद ऐप्स डेवलप किए हैं, खुद ये आइडिया देते हैं, बहुत सारे इन्वेस्टर इनके साथ जुड़े हुए हैं, तो इसलिए ये भय का माहौल ज़्यादा क्रिएट कर देते हैं मार्केट में, और जिससे कि एक नॉर्मल इन्वेस्टर है वो कंफ्यूज हो जाता है। चाहे वो उसके पास पैसा भी है तो वो पैसा उस टाइम में मार्केट में फ्लोट नहीं करता, तो क्योंकि इस तरह से वो वीडियो देखता है तो वो कहीं ना कहीं भ्रमित हो जाता है। तो इसीलिए मेरी आप लोगों से अनुरोध है जो कि खासकर realestate में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं, अगर आपको लगता है कि भाई मेरी जॉब सिक्योर है या मेरे पास अच्छी आ, पैसा है बैक और मेरे को कोई दिक्कत नहीं आएगा, अगर recession का दौर निकल भी जाता है ठीक है, एक आधा इंक्रीमेंट नहीं हो सकता बट उससे मेरे को कोई खासा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है और चीज़ें जैसे चल रही थी वो वैसे ही चलेंगी, तो आप इस टाइम में realestate में इन्वेस्ट कर दीजिए, क्योंकि realestate में डाउनफॉल होता हुआ मुझे नज़र नहीं आ रहा है।
और चीज़ें बढ़ेंगी। लोग सोच रहे हैं कि भी मार्केट में चीज़ें डाउन होंगी, रेट्स डाउन होंगे और पता नहीं हमें बहुत सारी डिस्ट्रेस डील मिल सकती हैं, बट एज सच ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। अगर आपके पास कोई अच्छी डील मिलती है आपको, चाहे वो इनिशियली लॉन्च के टाइम में मिलती है, प्री लॉन्च के टाइम में मिलती है, आप उसमें जाइए और इन्वेस्ट कर दीजिए। और realestate में अगर आप investment कर रहे हैं तो शॉर्ट टर्म investment के प्रॉस्पेक्ट से कभी मत आना। realestate में investment हमेशा ही लॉन्ग टर्म के प्रॉस्पेक्ट से ही करिएगा, तभी आपको फ़ायदा होता हुआ दिखाई देगा। और बाकी ये है कि आप प्रॉपर्टी बनाएंगे, जैसे एक प्रॉपर्टी बनाएंगे, दो बनाएंगे, तो इस तरह से आप देखेंगे कि आपको इन फ्यूचर जो वहाँ से गेन मिलेगा वो कभी भी आपको stockmarket वगैरह से नहीं मिल सकता। ये मैं गारंटीड लिख के दे सकता हूँ। इसे मुझे स्टैम्प पेपर पे लिख लीजिए, इससे कहीं पे भी लिखवा लीजिए, क्योंकि आप आसपास देख लीजिए, अपने मोहल्ले में देख लीजिए कितने लोग ऐसे मिलेंगे जिन्होंने प्रॉपर्टी में investment करा है और वो अच्छा खासा पैसा कमा चुके हैं, अच्छे पैसे बना रहे हैं। बट जो स्टॉक वाला था वो <laughs> मतलब stockmarket में ये पैसा कमाने वाले मतलब बहुत कम है, मतलब वो गिनती के चार लोग हैं, बस उन्हीं का एग्जाम्पल दे दे के दे दे के लोगों को लूटा जाता है यहाँ पे। तो इसीलिए, और वो देखें ना इंस्पिरेशन जो इंस्पायर इंस्पायर करने के लिए वीडियो आते हैं, तो उसमें बार बार ब, कुछ नाम है, चुनिंदा नाम है, तो उन लोगों को नाम दिखा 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 कि इन्होंने पैसा कमा लिया है और इनको आगे दिखा दिखा के बस लोगों से स्टॉक्स में पैसा इन्वेस्ट कराया जाता है। और जबकि वहाँ पे लोगों को रिटर्न उतना मिलता है, कहीं कहीं पे किसी को मिलता है, बट उतना रिटर्न फिर भी नहीं मिल पाता है एट the and. जो प्रॉपर्टी में आपको एक सस्टेनेबल रिटर्न्स मिलेंगे और एक जो चीज़ें मिल सकती हैं आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू, मतलब जैसे प्रॉपर्टी बनाते जाएंगे तो वो जो चीज़ें वहाँ पे हो सकती हैं वो आपको stockmarket में नहीं हो सकती हैं। तो इसलिए बहुत ध्यानपूर्वक रहें, सुनिए, जैसे मैं हमेशा से कहता आता हूँ कि सुनिए सबकी, करिए अपने मन की। तो इसलिए आप एनालाइज़ कीजिए इन चीज़ों को, मेरी बातों को भी एनालाइज़ कीजिए कि हाँ वाकई में कुछ इसमें दम है, तो आपको लगता है कि हाँ इसमें दम है या इन बातों में कहीं हद तक भी सच्चाई है, तो आप इसके हिसाब से भी चल सकते हैं। बाकी अब नहीं तो आपको जैसा आपका दिमाग कहे, जैसा आपका दिल कहे, जो वो तो डिसीज़न आपका ही है कि कहाँ आपको investment करना है, कहाँ नहीं करना है। तो चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये जो चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से मैं समझाना चाहता था वो समझ आ गई होंगी। और अगर कहीं पे फिर भी किसी को कोई डाउट रह गया है तो वो मुझसे पर्सनली कनेक्ट कर सकता है मेरे टेलीग्राम ग्रुप से, जिसका लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को यहीं पे अंत करते हैं और अब आप आपको जल्द मिलेंगे इसी तरह के और इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye and take care.